हावा बहुत चल रहे हैं इनको चलो सेट कर लेते हैं जी हाँ दोस्तों दर्वासे आपके मुझ पे ऐसे ही बंद हो जाते हैं और आप इसका कुछ करे ही नहीं सकते हैं बचाने जाए तो हाथ पे चोट लग जाती है तो इसलिए आज हम लगा दे हैं अपने दर्वाजों पे स्टॉपर ताकि हावा चले और रोके रहें तो चले लगा देते हैं तो इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए होगा अपना स्टॉपर स्टॉपर जो है आपको डिफरेंट रेंज में मिल जाता है यह anywhere between 70 to 800 की रेंज में मिल जाता है आप कोई भी ले सकते हैं डिजाइन को देखते होए और अपने घर के पूरे थीम को देखते होए साथ में चाहिए होंगे स्क्रूज यह wooden स्क्रूज हैं carbon fiber वाले because यह shark होते हैं easily लग जाते हैं इसमें महनत कम लगती है इसलिए मैं यह वाले prefer करता हूँ बाकि आप steel वाले भी ले सकते हैं साथ में चाहिए हमें यह screwdriver आप screwdriver नॉर्मल भी उस कर सकते हैं पर काम जल्दी और आसान करने के लिए आप drill machine में ऐसे attachment लगा के इससे भी कर सकते हैं चाहिए एक extension board अगर आपका plug जादा दूर है और इसे आप power दे पाए इस design का आपके दर्वाजे के पीछे लगता है ताकि यह देवार जो है उसको प्रोटेक्ट कर ले जब आपका दर्वाजा बैंक हो हम लगाने वाले हैं वो दर्वाजे के फ्रेंट साइट पर लगेगा एंगल देने के बाद इसको इस तरीके से रखिए कि एकदम जमीन पर अच्छे से रुख जाए उसके बाद आपको कुछने करना है अपने screws को अराम से लगा लेना है और यह आपका फिर stopper अराम से लग जाएगा तो शेलिए अप screws लगाते हैं मशीन से लगाते हैं आपको एध्यान लखना है कि धीरे धीरे करें आपको screw लगाना है एक साथ नहीं लगाना है और इदम स्ट्रेट पहले बोनों उपर के लगा लिए ताकि एक लगाने के बाद चेक कर ली कि आपका दर्वाजा रुक रहा है या नहीं रुक रहा है तो सब बढ़ियां है तो शेलिए दूसरा लगाते हैं आप चाहिए तो इसे डाइगनल में भी लगा सकते हैं ताकि दो screws में भी आपको काम हो जाए पर मैं चार ही प्रेफर करता हूं जब सब हो गया हो तो एक बार लगा के चेक कर लें और हमारा दर्वाजा एकदम पर्फेक्ट हो गया